हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल टारगेट क्लास with harish sir में। तो बात करने वाले हैं आज हम Gs के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस पे, जो आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की, क्या दिया हुआ आइए जानते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि वर्धमान महावीर अन्य किस नाम से विख्यात है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन जैना, दूसरा ऑप्शन महान अध्यापक, तीसरा ऑप्शन महान प्रचारक, लास्ट ऑप्शन जैन। तो इसमें से आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सेकंड नंबर क्या दिया हुआ है? आमतौर पर किसे लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन सरदार वल्लभ भाई पटेल, दूसरा ऑप्शन विट्ठल भाई पटेल, तीसरा ऑप्शन बाल गंगाधर तिलक, लास्ट ऑप्शन बिपिन चंद्र पाल। तो इन चारों ऑप्शनों में से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थर्ड नंबर पे देखते हैं क्या दिया हुआ है। महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? ध्यान से पढ़िएगा। पहला ऑप्शन भद्रबाहु, दूसरा ऑप्शन स्थूलभद्र, तीसरा ऑप्शन चारवाक, तीसरा और लास्ट ऑप्शन जमाली। तो इसमें से आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option D. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फोर नंबर पे। प्राचीन मानव ने सर्वप्रथम किस पशु को पालतू बनाया? पहला ऑप्शन बैल, दूसरा ऑप्शन कुत्ता, तीसरा ऑप्शन सिंह, लास्ट ऑप्शन घोड़ा। तो इनमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मानव ने आग का प्रयोग सर्वप्रथम किस युग में किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। पहला ऑप्शन नौपाषाण युग, दूसरा ऑप्शन ताम्रपाषाण युग, लास्ट तीसरा ऑप्शन मध्य पाषाण युग एंड लास्ट ऑप्शन दिया हुआ है धातु युग। तो इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मानव ने कृषि कार्य किस युग से आरंभ किया? पहला ऑप्शन पुरापाषाण युग, दूसरा ऑप्शन मध्यपाषाण युग, तीसरा ऑप्शन नवपाषाण युग, लास्ट ऑप्शन धातु युग। तो इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
मानव द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया गया? पहला ऑप्शन कांसा, दूसरा ऑप्शन तांबा, तीसरा ऑप्शन लोहा, लास्ट ऑप्शन चांदी। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option B. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मानव ने सर्वप्रथम किस फसल को प्रयोग किया या फिर फसल, वो गलत टाइप हो गया। पहला ऑप्शन जौ, दूसरा ऑप्शन चावल, तीसरा ऑप्शन गेहूं एंड लास्ट ऑप्शन दिया हुआ है कपास। तो इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नवपाषाण युग में चावल की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है मेहरगढ़, दूसरा ऑप्शन कोल्डी हवा, तीसरा option Burzahom and last option Daimabad. तो इसमें से आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option B. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सिंधु घाटी सभ्यता किस काल की सभ्यता मानी जाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा। पहला ऑप्शन पूरा पाषाण काल, दूसरा ऑप्शन लौह काल, तीसरा ऑप्शन कांस्य काल एंड लास्ट ऑप्शन महापाषाण काल। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option C. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हड़प्पा की खुदाई सर्वप्रथम कब हुई? ध्यान से पढ़िएगा। पहला ऑप्शन 1930, दूसरा ऑप्शन 1925, तीसरा ऑप्शन 1922 एंड लास्ट ऑप्शन 1921। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option D. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से किस स्थल को मृतकों का टीला के नाम से जाना जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शायद इसका आंसर आप लोग को पता होगा। पहला ऑप्शन हड़प्पा, दूसरा ऑप्शन धौलावीरा, तीसरा option Mohenjodaro, last option Kalibangan. तो 12 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? एनीवन हमें कमेंट करके बता सकते हैं। इसका ऑप्शन सी सही होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। मोहनजोदड़ो के टीले को खोजने का श्रेय किसे है? पहला ऑप्शन राखाल दास बनर्जी, दूसरा ऑप्शन दयाराम साहनी, तीसरा option John Marshall, last option Madhav Swarup Vats. तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। जो लोग हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को तुरंत मिल सके। और जो लोग हमारे ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं वो हमें इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, nine six two one eight one nine two zero nine, five hundred rupee का पेमेंट।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या दिया हुआ, आइए देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता में विशाल स्नानागार का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? पहला ऑप्शन हड़प्पा, दूसरा ऑप्शन मोहनजोदड़ो, तीसरा option Lothal, last option Dholavira. तो इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. Next question, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? मतलब जो पहले दिया हुआ वो नाम दिया हुआ है एंड जो सेकंड स्थान पे दिया हुआ है वो नदी का नाम है। पहला ऑप्शन दिया हुआ हड़प्पा रावी नदी, दूसरा ऑप्शन मोहनजोदड़ो सिंधु नदी, तीसरा ऑप्शन कालीबंगा घग्गर नदी, लास्ट ऑप्शन लोथल सतलज नदी। तो इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सिंधु घाटी सभ्यता में गोदीवाड़ा का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? पहला ऑप्शन धौलावीरा, दूसरा ऑप्शन लोथल, तीसरा ऑप्शन सुरकोटदा, लास्ट ऑप्शन चन्हुदड़ो। तो इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सेवनटीन नंबर पे देखते हैं क्या दिया हुआ है। निम्न में से किस धातु का प्रयोग हड़प्पा के लोग नहीं करते थे? राइट आंसर सेलेक्ट करना है। पहला ऑप्शन सोना, दूसरा ऑप्शन चांदी, तीसरा ऑप्शन कांसा, लास्ट ऑप्शन लोहा। तो इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 18 नंबर पे। किस हड़प्पा सभ्यता स्थल से कांस्य नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है? पहला ऑप्शन मोहनजोदड़ो, दूसरा ऑप्शन हड़प्पा, तीसरा option Kalibangan, last option Chanhudaro. तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option A Mohenjodaro. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। प्राचीनतम सिक्कों को क्या कहा जाता है? बहुत ही आसान क्वेश्चन दिया हुआ है। पहला ऑप्शन प्राचीन मुद्रा, दूसरा ऑप्शन दिनार, तीसरा ऑप्शन आहत सिक्के, लास्ट ऑप्शन स्वर्ण सिक्के। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option C. बात करते हैं आज के वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की, ट्वेंटी नंबर। हाथी गुम्फा अभिलेख का संबंध किस राजा से है? पहला ऑप्शन रुद्रदामन, दूसरा ऑप्शन खारवेल, तीसरा option Samudragupta and last option क्या दिया हुआ है? अशोक। तो इसमें से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B. तो ये थे आज की वीडियो के कुछ टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, पढ़ते रहिए।